Hello students, welcome to upciss O level M three R five series का लेक्चर नंबर 17 है और हम पिछले वीडियो में टपल्स के बारे में कंप्लीट कर चुके हैं। हमारा अगला टॉपिक है python sets. तो जैसा कि हमने लिस्ट और टपल दोनों के बारे में पढ़ा है, उसी तरीके से यहाँ पर सेट्स भी हैं, लेकिन सेट क्या होती हैं कि ये अनऑर्डर्ड होती हैं और ये अनइंडेक्सेड होती है। अनऑर्डर्ड और अनइंडेक्सेड का मतलब क्या है ये अभी हम जस्ट देखने वाले हैं प्रैक्टिकली। और सेट को क्रिएट करने के लिए हम करली ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जैसा कि लिस्ट को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट, टपल को बनाने के लिए पैरेंथेसिस और सेट्स को बनाने के लिए हम करली ब्रैकेट का इस्तेमाल इस तरीके से करते हैं। बात समझ में आ गई? इतना समझ में आ गया कि हम सेट को बनाने के लिए करली ब्रैकेट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर बात करते हैं अनऑर्डर्ड। अनऑर्डर्ड का मतलब ये होता है कि जिस तरह से लिस्ट में यहाँ पर हमने एल नाम की एक लिस्ट बनाई, इसमें हमने फोर नाइन सिक्स, ठीक है, फाइव, इस तरह से यहाँ पर हमने वैल्यू स्टोर कर दी। तो यहाँ पर इन सभी का ऑर्डर्ड है। जैसा कि हमने बताया कि फोर हमने फर्स्ट पोजीशन पर स्टोर किया तो इसकी जीरो है, इसकी वन है, इसकी टू है। लेकिन यहाँ पर अगर हम सेट के अंदर, जैसे हमने एस नाम का एक सेट बनाया, करली ब्रैकेट यूज किया और यहाँ पर हमने स्टोर किया फाइव सिक्स, ठीक है, जीरो वन नाइन। और अब यहाँ पर अब अगर हम बात करें, सॉरी यहाँ पर ये स्क्वायर ब्रैकेट नहीं बल्कि करली ब्रैकेट आएगा, तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो हो सकता है कि यहाँ पर बाई मिस्टेक गलती से कुछ यहाँ पर दूसरा सैंपल बन जाए, ये आपको ध्यान रखना है कि सेट का इस्तेमाल यानी सेट को बनाने के लिए हम करली ब्रैकेट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जैसा कि हमें इसमें पता है कि इसकी पोजीशन जीरो है, इसकी वन है, इसकी टू है, लेकिन यहाँ पर हम सेट में अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि कौन से एलिमेंट की क्या पोजीशन है। अगर आप ये कहेंगे कि फाइव की पोजीशन जीरो है तो ये गलत है, यानी कि क्योंकि यहाँ पर जब हम एक बार सेट क्रिएट कर देते हैं तो उसकी जो वैल्यू होती है वो अपने आप ही एक्सचेंज हो जाती हैं, अनऑर्डर्ड हो जाती हैं। अनऑर्डर्ड का मतलब ये हो गया कि वो सॉर्ट नहीं होती हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर जीरो और वन ये असेंडिंग टू डिसेंडिंग ऑर्डर में हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। मतलब आप सोचें कि जीरो कॉमा वन पहले छोटी संख्या, फिर उसके बाद बड़ी संख्या और फिर लास्ट में सबसे बड़ी संख्या, ऐसे भी नहीं, ठीक है, ये भी नहीं होगा। मतलब कुछ भी यहाँ पर आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि इस मतलब कौन सी वैल्यू कहाँ पर होगी, या बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं लगा सकते, जिसको हम बोलते हैं ना रैंडम, ठीक है। तो सेट का जो डेटा होता है वो रैंडम होता है। तो इस तरीके से यहाँ पर अगर आप सोचें कि लाओ सिक्स को प्रिंट करते हैं तो इसके लिए हम एस स्क्वायर ब्रैकेट और यहाँ पर पोजीशन वन डालें, वन, ठीक है। तो वैसे तो सिक्स की पोजीशन वन है, लेकिन यहाँ पर अगर हम वन पोजीशन डाल के प्रिंट करेंगे तो कोई ज़रूरी नहीं कि सिक्स प्रिंट हो, हाँ प्रिंट भी हो सकता है, मतलब कुछ भी हो सकता है, कहने का मतलब ये होगा, ठीक है। तो ये अनऑर्डर्ड का मतलब समझ में आ गया। फिर अनइंडेक्सेड का मतलब है कि इसमें इसका इंडेक्स नहीं होता, ठीक है, इसमें इसका इंडेक्स नहीं होता, यानी कि हम इसमें इंडेक्स लगा करके सेट के एलिमेंट को एक्सेस नहीं कर सकते। बात समझ में आ गई ना। तो ये चीज़ है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर चलिए आपको प्रैक्टिकली दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक दिस सेट नाम की एक सेट बनाई गई है जहाँ पर हमने करली ब्रैकेट इस्तेमाल किए। पूरी सेट को इस तरीके से आप प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी एक एलिमेंट को प्रिंट करना हो तो आप नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्या होती हैं, अनइंडेक्सेड होती हैं, ठीक है। बात समझ आ गई। अनऑर्डर्ड तो होती हैं लेकिन साथ ही साथ ये अनइंडेक्सेड भी होती है और इसमें डुप्लीकेट वैल्यू हम नहीं रख सकते, ये भी ध्यान रखना, इसमें हम डुप्लीकेट वैल्यू नहीं रख सकते, ठीक है। आपको दिखाते हैं प्रैक्टिकली। तो यहाँ पर चलते हैं और एक सेट यहाँ पर हम क्रिएट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम एक सेट बनाते हैं, एस नाम, यहाँ पर एस नाम का वेरिएबल ले लिया, ठीक है। यहाँ पर आप कुछ भी रख सकते हैं। तो हमने करली ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर हमने रखा four comma eight comma one, फिर उसके बाद यहाँ पर हमने एट को रिपीट कर दिया और यहाँ पर हमने सिक्स और यहाँ पर सेवन स्टोर किया और यहाँ पर हमने एक बार फोर को भी रिपीट कर दिया। बात समझ में आ गई। और अब यहाँ पर हम सेट को पहले प्रिंट करके दिखाते हैं आपको, ठीक है। पूरी सेट को यहाँ पर हम प्रिंट करते हैं, इसको सेव किया, रन किया, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि one four six seven eight, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए इसका एलिमेंट देखिए, मतलब यहाँ पर पहली बात तो डुप्लीकेट वैल्यू जो थी ये इसने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया, मतलब दोनों में से सिर्फ एक ही वैल्यू रखी, यानी यहाँ पर दो टाइम दो बार एट था तो यहाँ पर एक ही बार है, दो बार यहाँ पर फोर था तो यहाँ पर एक ही बार है, और बाकी यहाँ पर आप देखेंगे वन यहाँ पर थर्ड पोजीशन पर था लेकिन यहाँ पर ये फर्स्ट पोजीशन पर है, फोर यहाँ पर फर्स्ट पे था लेकिन ये सेकंड पर है, ठीक है, सिक्स यहाँ पर था वो यहाँ पर आ गया। बात समझ में आ गई ना। तो यहाँ पर one four six seven eight, ठीक है, इस तरह से यहाँ पर हमारा सेट का जो आउटपुट है वो आ रहा है। यहाँ पर हम एक बार इसको फिर से रन करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको सेव किया और यहाँ पर एक बार फिर से रन करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अभी भी हमारे पास वही सेम वैल्यू आ रही है, यानी कि जो पहली बार यहाँ पर one four six seven eight आया था वही सेम चीज़ यहाँ पर आ रही है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसमें वैल्यू चेंज कर देते हैं। जैसे यहाँ पर हमने कर दिया, यहाँ पर हमने फिफ्टी फाइव कर दिया, ठीक है, और अभी इसको सेव करते हैं, फिर से रन करेंगे तो अब यहाँ पर आप देखेंगे, अब आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर तो ऑर्डर था one four six seven eight, ठीक है, ये असेंडिंग ऑर्डर था, यानी कि पहले सबसे छोटी संख्या फिर उससे बड़ी फिर उससे बड़ी, लेकिन यहाँ पर आप गौर से देखेंगे तो इसमें तो ऐसा कोई ऑर्डर नहीं है ना। अगर ऐसा ऑर्डर होता तो ये फिफ्टी फाइव लास्ट में आ जाता ना। बात समझ में आ गई ना। तो सेट जो है वो सॉर्ट, इनका जो डेटा होता है ये सॉर्ट नहीं होता है, बस अपने आप ही रैंडमली इधर उधर हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर वन फोर और फिर आप देखेंगे फिफ्टी फाइव है, जबकि फिफ्टी फाइव यहाँ पर आ, सबसे पहले था, ये यहाँ पर बीच में आ चुका है, बाकी सिक्स सेवन एट ये यहाँ पर इस तरीके से। तो आपको बात समझ आ गई होगी कि जो सेट होती हैं इनका डेटा ना ही सॉर्ट होता है ना ही किसी ऑर्डर में होता है, इसलिए इसको बोलते हैं अनऑर्डर, ठीक है। और यहाँ पर इनका अनइंडेक्सेड, यानी इसका कोई इंडेक्स भी नहीं है। अगर आप सोचे काम करते हैं कि हम यहाँ पर सेकंड पोजीशन का डेटा प्रिंट करते हैं। अब आपको ये तो पता चल ही गया है कि सेकंड पोजीशन यानी कि ये जीरो है, ये वन है और ये टू है, यानी अभी करंट टाइम में तो सेकंड पोजीशन पर क्या है, वन है, ठीक है, हमें पता है। लेकिन हमें ये भी पता है कि ये अनऑर्डर्ड है तो डेटा एक्सचेंज हो जाएगा, ठीक है, ये, ये भी पता है, लेकिन चेंज हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं। फिर भी हम ये चाहते हैं कि सेकेंड पोजीशन पर जो भी डेटा हो, ध्यान से समझना, सेकेंड पोजीशन पर जो भी डेटा हो वो प्रिंट हो। अगर हम ऐसा सोचें तो ये भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये यहाँ पर हमें बताएगा, देखिए एरर, ठीक है, ऑब्जेक्ट is not सबस्क्रिप्टेबल, यानी कि इसमें हम यहाँ पर इंडेक्सिंग जो है ये इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्लियर हो गई बात। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, ये अनऑर्डर एंड अनइंडेक्सेड होती हैं। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं एक्सेस आइटम, यानी कि इसके आइटम को हम एक एक करके लूप के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, यानी हम यहाँ पर लूप चला सकते हैं। बात समझ आ गई। इस तरीके से हम एक्सेस नहीं कर सकते, लेकिन लूप चला सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर हमें लूप कैसे चलाना है, फॉर आई इन एस, ठीक है, बिल्कुल उसी तरीके से। और यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं।
यहाँ पर हम एस को प्रिंट कर सकते हैं या फिर हम इस तरीके से वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, सॉरी यहाँ पर हमने एस को प्रिंट कर दिया, हमें आई को प्रिंट करना है। अगर एस प्रिंट करेंगे तो फिर पूरी सेट जो है प्रिंट होगी, आई प्रिंट करेंगे तो एक एक आइटम इस तरीके से प्रिंट होगा। बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से यहाँ पर हम सेट के आइटम को एक लूप के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर हम इस तरीके से चेक भी कर सकते हैं कि कोई आइटम एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। बनाना इन दिस सेट, यानी कि जो बनाना है क्या वो इस सेट में है, तो बिल्कुल यहाँ पर इसका जो रिजल्ट होगा वो ट्रू होगा। क्यों? क्योंकि बनाना जो है वो यहाँ पर है, हो कहीं भी, वो बीच में हो, पहले हो, बाद में हो, उससे नहीं फ़र्क पड़ता, ठीक है। तो ये काम हम कर सकते हैं और ये आप भी कर सकते हैं, इसको आप अपने आप से ट्राई करें, ठीक है। कोई खास चीज़ नहीं है, हम लिस्ट और टपल में सब चीज़ें अच्छी तरीके से समझ चुके हैं। फिर यहाँ पर अगर हम बात करें चेंज आइटम, यानी कि सेट के अंदर का अगर कोई आइटम हमें चेंज करना हो तो वो कैसे करेंगे। तो once a set is created, यानी एक बार सेट जब क्रिएट हो जाती है तो इसके आइटम को भी हम चेंज नहीं कर सकते। You can not change its item but you can add new item. ध्यान रखना, ठीक है। ये नहीं है कि टपल, देखिए क्या होती है कि टपल में ना ही हम कोई नया आइटम add कर सकते हैं और ना ही हम डिलीट कर सकते हैं और ना ही हम रिप्लेस कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते, इसलिए वो अनचेंजेबल होती हैं। लेकिन जो सेट होती हैं, यानी कि सेट जो हम पढ़ रहे हैं, ये अनचेंजेबल नहीं है। बस इसमें क्या है कि हम किसी आइटम की वैल्यू को रिप्लेस नहीं कर सकते, यानी कि किसी आइटम की वैल्यू को जैसे बनाने की जगह ऑरेंज रखना चाहें तो ये नहीं कर सकते, लेकिन नया आइटम हम add कर सकते हैं, जिसके लिए हमें add मेथड का इस्तेमाल करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे दिस सेट डॉट add और ऑरेंज को हम add करेंगे तो ये ऑरेंज जो है वो add हो जाएगा। लेकिन ऑरेंज ये कहाँ पर add होगा, जैसे अपेंड मेथड आपको पता है ना, लिस्ट में अपेंड मेथड ये लिस्ट के लास्ट में एक एलिमेंट को add करता है, लेकिन add मेथड जो है ये कहाँ पर add करेगा हमें नहीं पता। ये ऑरेंज add भले ही लास्ट में करे, लेकिन ये बीच में कहीं पर मिक्स हो जाएगा क्योंकि ये अनऑर्डर्ड होती है। क्लियर हो गई ना बात, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे ऑरेंज इसमें add किया गया, लेकिन ऑरेंज की पोजीशन कहाँ है, यहाँ पर है, ठीक है। जब इसको प्रिंट किया गया तब पता चला। क्लियर हो गई बात। तो ये हो गया add मेथड। और बाकी बात करें update मेथड की, तो update मेथड क्या करता है कि add मेथड से आप एक ही आइटम जो है इसमें add कर सकते हैं, लेकिन update मेथड से आप मल्टीपल आइटम add कर सकते हैं, जिसके लिए हमें यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट इस्तेमाल करना है, ठीक है। स्क्वायर ब्रैकेट का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर update मेथड में, और फिर ये क्या होगा कि ये हमारा एक सेट में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पर मल्टीपल आइटम है, आप देखेंगे कि ये पूरा एक यहाँ पर कर्ली ब्रैकेट ओपन हुआ, यहाँ पर क्लोज हुआ है, तो बीच में ये सारे आइटम जो है जुड़ चुके हैं, एप्पल, बनाना, चेरी और फिर उसके बाद ऑरेंज, मैंगो एंड ग्रेप्स। लेकिन ये पूरे आपस में मिक्स हो जाएंगे जैसा कि आपको पता है। और सेट में ध्यान रखना, सेट में डुप्लीकेट वैल्यू जो है वो ऑटोमेटिक डिलीट कर देता है, ठीक। तो ये सब पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स को आप नोट करके रखें और इनका रिवीजन करें। सारी चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आएंगी, बस आपको कंपेरिजन आना चाहिए कि लिस्ट, टपल और सेट में क्या डिफरेंस है और किस तरह का हम प्रोग्राम बना रहे हैं, वहाँ पर लिस्ट यूज करनी चाहिए, टपल यूज करना चाहिए, सेट यूज करना चाहिए, ये आपको डिसाइड करना है। बाकी हम जब कुछ प्रोग्राम देखेंगे तो वहाँ पर हम इनको इस्तेमाल करना भी बताएंगे, लॉजिक बिल्डिंग करना भी आपको बताएंगे कि कहाँ पर किस सिचुएशन में किस तरह की चीज़ें आपको यूज़ करनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम add और update इन दोनों मेथड को थोड़ा प्रैक्टिकली आपको बता देते हैं ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। तो यहाँ पर हमने क्या किया कि हम एक आइटम इसमें add करते हैं, ठीक है। तो एस डॉट add, ठीक है, एस डॉट add, और इसमें अभी हम एक स्ट्रिंग को add करते हैं, हम add कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, जे के को यहाँ पर हमने add किया और अब यहाँ पर हम प्रिंट करते हैं सेट को, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम एस को प्रिंट कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि इसमें जेके जो है वो add हो जाएगा, लेकिन देखिए ये फर्स्ट पोजीशन पर add हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। अगर इसकी वैल्यू हम चेंज कर दें, जैसे यहाँ पर हमने जे के वी कर दिया और अब सेव करते हैं, रन करेंगे तो अभी देखिए यहाँ पर पोजीशन इसकी चेंज हो गई, जे के वी इस यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है, तो ये कभी भी चेंज कर लेते हैं अपने आप को, बात समझ आ गई। तो ये हो गया add मेथड का इस्तेमाल करके। अगर हम इसमें मल्टीपल आइटम add करना चाहें तो उसके लिए हम update मेथड का इस्तेमाल करेंगे, किसका, update का, ठीक है। उसके लिए यहाँ पर हमें क्या करना होगा, एक काम और करना होगा, वो क्या है कि यहाँ पर हमें स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करने हैं और फिर अब यहाँ पर हम आराम से इसमें कितने भी आइटम add कर सकते हैं, जैसे हमने फोर कॉमा सिक्स या फिर कॉमा स्ट्रिंग भी यहाँ पर हम मिक्स कर सकते हैं, जे के कर दिया, फिर उसके बाद कॉमा एन डी एस कर दिया, ठीक है। तो ये हमने दो स्ट्रिंग यहाँ पर ले ली। एक सेकेंड, यहाँ पर ये आपका क्लोज होगा और यहाँ पर ये, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। यहाँ पर इसको सेव करते हैं और रन करेंगे तो आप देखेंगे ये सारे आइटम यहाँ पर जुड़ चुके हैं, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। तो यहाँ पर सेट का इस्तेमाल करके हम डुप्लीकेट वैल्यू को भी remove कर सकते हैं, ठीक। फिर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, अगर लेंथ जाननी हो तो यहाँ पर हम लेंथ फंक्शन का इस्तेमाल करके हम पता कर सकते हैं कि हमारे सेट में कितने आइटम हैं। फिर अगर हमें remove करना हो किसी आइटम को तो हम remove कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आइटम को जब हम remove करेंगे तो हम वैल्यू डाल के remove करेंगे, यानी कि तो this set dot remove बनाना, यानी कि this set यानी जो, जो भी वेरिएबल आपका होगा, जिस तरीके से लिस्ट में ये मेथड होता है, remove मेथड ये लिस्ट में भी होता है, वही सेम यहाँ पर यूज यहाँ पर भी है, ठीक है। सेट से ही आइटम डिलीट कर देगा, जिस भी आइटम को आप पर्टिकुलर वैल्यू के जरिए टारगेट करके डिलीट कर सकते हैं। दूसरा मेथड है discard. discard का भी इस्तेमाल हम आइटम को remove करने के लिए करते हैं सेट में, ठीक है। remove और discard इन दोनों मेथड का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए प्रैक्टिकल भी बताया गया है, वहाँ पर क्या किया गया था, this set dot remove किया गया था और यहाँ पर हमने discard का इस्तेमाल किया है, तो ये तब भी इसका जो आउटपुट है सेम है। बात समझ में आ गई। तो ये आप प्रैक्टिकल करके चेक कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर उसके बाद अगले नंबर पर है pop मेथड। pop मेथड यहाँ पर क्या होता है, आपने लिस्ट में इसका इस्तेमाल किया है। लिस्ट में जब हम pop मेथड का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं एक लिस्ट है, तो इस लिस्ट का जो लास्ट आइटम होता है वो डिलीट हो जाता है, यानी कि remove हो जाता है एक लिस्ट से, ठीक है। और यहाँ पर हम pop मेथड में लिस्ट में क्या करते थे कि हम इंडेक्स भी डाल सकते थे, जैसे हमने टू डाला तो उस लिस्ट में सेकेंड पोजीशन पर जो भी वैल्यू है वो डिलीट हो जाती थी। लेकिन आपको ये भी पता है कि जो सेट होता है ये अनइंडेक्सड होता है। अनइंडेक्सड का मतलब कि इसमें हम इंडेक्सिंग के हिसाब से ना ही डिलीट कर सकते हैं ना ही एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए मान लेते हैं कि अगर यहाँ पर अगर हम pop मेथड में इंडेक्स नहीं डालते हैं तो ये लिस्ट में तो लास्ट आइटम डिलीट करता था, लेकिन सेट में भी ये लास्ट आइटम ही डिलीट करता है। लेकिन लास्ट आइटम क्या होगा ये हमें नहीं पता। जैसे यहाँ पर अगर आपके सामने एप्पल, बनाना और चेरी लिखा है, यानी कि हमने एक सेट बनाई है, तो आपको ये पता चल चुका होगा कि ये इस ऑर्डर में तो नहीं होगा, इसका ऑर्डर तो चेंज होगा ही होगा। तो अभी हमारे हिसाब से लास्ट आइटम चेरी है, लेकिन जब हम pop मेथड यूज़ करेंगे तो हमें नहीं पता होगा कि कौन सा आइटम डिलीट होने वाला है। बात समझ में आ गई ना? तो लेकिन pop मेथड का इस्तेमाल करके हम एक सेट से आइटम को remove कर सकते हैं और add मेथड से हम एक सेट में आइटम को add भी कर सकते हैं। बात समझ में आ गई? बस सेट में हम क्या नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते कि बनाना की जगह ऑरेंज कर दें, ऐसा नहीं कर सकते। किसमें? सेट में। क्लियर है? तो चलिए यहाँ पर pop मेथड का यूज़ करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए सेट है और इसमें हमने 55, 65, 25 और 3 ये स्टोर किया है। तो इस हिसाब से हमारे हिसाब से तो 3 जो है वो डिलीट हो जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर चूंकि ये अनऑर्डर्ड है तो यहाँ पर इसको सेव करते हैं और देखते हैं कि कौन सी वैल्यू डिलीट होगी। तो यहाँ पर देखिए क्या डिलीट हुआ, यहाँ पर डिलीट हो गया 65। क्या डिलीट हुआ? 65 डिलीट हुआ है। ठीक है, बात समझ आ गई ना? तो अब यहाँ पर अगर हमें ये जानना हो कि कौन सा आइटम डिलीट हुआ, वैसे तो अभी हमने इसको उससे मैच किया तो पता चल गया 65, लेकिन अगर हम फिर भी जानना चाहें तो उसके लिए हम इसकी वैल्यू को एक नए वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं इस तरीके से। ठीक है, तो ये रिटर्न देता है, मतलब एस डॉट pop मेथड जब हम इस तरह से लगाते हैं तो जिस भी वैल्यू को ये डिलीट करता है ना वो रिटर्न भी देता है। अगर हम चाहें तो उस रिटर्न को प्रिंट करा लें या चाहें तो उस रिटर्न को हम किसी वेरिएबल में स्टोर करा लें, तो इससे हमें ये पता चलेगा कि कौन सी वैल्यू डिलीट की गई है, यानी कि उस सेट से कौन सी वैल्यू डिलीट हुई है ये भी हम पता कर सकते हैं। इसके लिए हमें इसको एक वेरिएबल में स्टोर करना पड़ेगा। ठीक है, या फिर हम डायरेक्टली भी प्रिंट कर सकते हैं। बात समझ आ गई ना? देखिए यहाँ पर हम टी को प्रिंट करते हैं तो जो डिलीट होगा वो टी में प्रिंट होगा और बाकी जो बचेगा वो एस में प्रिंट होगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए 65 डिलीट हुआ तो ये अलग आया और बाकी जो हमारा सेट में बचा है वैल्यू वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये भी समझ आ गया होगा। ठीक है, वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है कि यहाँ पर अगर हम चाहें the return value of the pop method is the removed item, यानी pop मेथड क्या करता है कि जो भी आइटम remove करता है वो रिटर्न में दे देता है। ठीक है, बात समझ आ गई। तो उस रिटर्न को हम स्टोर कर सकते हैं या प्रिंट कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी। यहाँ पर एक नोट दिया गया है, इसमें बताया गया कि सेट आर अनऑर्डर्ड, यानी जो सेट है वो अनऑर्डर्ड होती है। हाँ ठीक है, हमें पता चल चुका है कि अनऑर्डर्ड होती हैं। So when using pop method, यानी कि अगर आप pop मेथड उसमें यूज करते हैं तो you will not know which item that gets removed, यानी कौन सा आइटम remove होगा ये आपको पता नहीं रहेगा। ठीक है, हाँ हम उसको एक वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं, रिटर्न ले सकते हैं, वो अलग बात है। क्लियर हो गई बात। फिर उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें, अगर सेट को क्लियर करना है तो हम क्लियर कर सकते हैं, एक सेट को पूरा क्लियर कर सकते हैं इस तरीके से, यानी कि जिस तरीके से हम लिस्ट को क्लियर कर सकते हैं हम एक सेट को भी क्लियर कर सकते हैं, लेकिन टपल को नहीं कर सकते। ठीक है, सारी चीज़ों को यहाँ पर हम बार बार इसलिए रिपीट कर देते हैं, बीच बीच में टपल या लिस्ट का एग्जाम्पल इसलिए लेते हैं ताकि कंपेरिजन जो है ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। ठीक है, रटना ना पड़े। आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर अगर आप चाहें तो सेट को डिलीट भी कर सकते हैं, उसके लिए आप डेल कीवर्ड का इस्तेमाल करें और पूरी सेट जो है वो डिलीट हो जाएगी। और अगर बात करें सेट कंस्ट्रक्टर की, तो यहाँ पर आपको सेट लिखना है और इस तरह से आप सेट को भी बना सकते हैं, यानी आप करली ब्रैकेट का इस्तेमाल करें या फिर इस तरह से sets method का इस्तेमाल करके यहाँ पर आप डबल राउंड ब्रैकेट के अंदर एक सेट क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेट भी आपको समझ आ गया। तो अभी तक यहाँ पर हमने तीन चीज़ें क्लियर कर ली हैं, लिस्ट हो गया और आपका टपल पढ़ा हमने, फिर उसके बाद हमने सेट्स के बारे में पढ़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर लिस्ट, टपल और सेट में क्या क्या डिफरेंस है ये तो आपको हमने बता दिए और समझा भी दिए हैं और नोट्स में लिखे भी हुए हैं, ठीक है। तो इसका आप पूरी तरीके से रिवीजन करें और इस पर बेस्ड आप जो है खुद से कुछ एक्सरसाइज बनाएं, ठीक है। बाकी हम एक्सरसाइज तो आपको सॉल्व करवाएंगे ही, लेकिन आप अपनी तरफ से भी ट्राई करते रहें, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे पाइथन डिक्शनरी के बारे में, डिक्शनरी क्या है। तो अगली वीडियो में हम कंप्लीट कर लेंगे डिक्शनरी को। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.